हैलो दोस्तों, आपको पता है, आज कल जितने भी गॉर्वर्मेंट जॉब्स एक्जाम्स होते हैं, जितने भी कांपुटिटिव एक्जेम्स होते हैं, अब मैं इंग्लिश एक कंपलसरी सब्जेक्ट बन गया है, जिसका टेस्ट होता ही है, और सबसे जरूरी चीज यह होती ह कि English reading, habit of English reading, जब तक आप English को पढ़ नहीं पाएंगे, तब तक आप उसमें कुछ भी कर नहीं पाएंगे, तो सबसे जरूरी है कि आपके पढ़ने की habit बन जाए, पढ़ने की habit बनेगी तो धिर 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 आपकी साथ साथ में walk-up लरी भी अच्छे होती रहेगी, और साथी साथ इसमें कई बार हमने देखा है कि students जो है वो बहुत मिराश हो जाते हैं, तयारी करते करते हैं, एक साल, दो साल उनका number नहीं आया, तो बहुत सारे लोग हार मान लेते हैं, तो ये जो book है आपको समय समय पे motivate भी करता रहेगा, तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं बहुत ही सक्षम है, एक general आदमी, एक समय आदमी से भी ज़्यादा इनके अंदर talent है, तो आपको पता चलेगा कि इन्होंने किस तरीके से अपना life spend किया है अभी तक, दोस्तों हम इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं, इससे आपको, I hope आपको बहुत ही प्रेना मिलेगी और आपका English reading habit भी बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, updated with a new afterword from Nick, okay, life without limits, एक ऐसी life जो सारी limits से परे हैं दोस्तों, okay, inspiration for a ridiculously good life, दोस्तों, आईए हम देखते हैं, इसमें contents P.A.W. है, टोटल 273 pages की एक बुक है, एक novel है, इंट्रोडक्शन में इन्होंने अपने आपके बारे में बताया है कि किस तरीके से ये कहां पैदा हुए थे, इनके parents ने इनको किस तरीके से पाला पोसा, इन्होंने कभी अपनी जि कि इतना फैस या उसके बावजूद भी उन्होंने उन्होंने उन्हों सबको overcome करके एक अच्छी life जी, ओके दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं यहां से first chapter, if you can't get a miracle, become one, ओके, अगर आप कोई चमतकार प्राप्त नहीं कर सकते हैं, आपके साथ कोई चमतकार नहीं हो रहा है, आप खुदी एक चमतकार बन जाएं दोस्तों.